नमस्कार दोस्तों, Prerak tricks की इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको जो R G B smart L E D bulb है इसको unboxing करके दिखाऊंगा। साथ ही ये बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है, ये इसमें क्या क्या फीचर्स हैं और इसको आप कैसे सेट कर सकते हैं। तो ये इसको मैं ऑनलाइन फ़्लिपकार्ट से मंगाया हूँ। ये मेरे को दो सौ पचासी रुपये पड़ा है और ओरिजिनल इसका प्राइस लगभग ग्यारह सौ रुपये है। तो सबसे पहले तो मैं आपको unboxing करके दिखाता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। ये देखिए, ये बिल है, ये मेरे को टू एट्टी फाइव पड़ा है और ये स्मार्ट एलईडी बल्ब है। अब मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कि किस टाइप का है बल्ब जो है। तो ये बल्ब है, ये सिंपल आपको एलईडी बल्ब टाइप का लगेगा। अब मैं जब आपको इसको जला के दिखाऊंगा तब देखेंगे किस टाइप का ये दिखता है। फिर इसको वाईफाई से configure करके बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको जला के दिखाता हूँ। मैं बटन ऑन करता हूँ, ये देखिए, फ़िलहाल तो फ़िलहाल तो ये वाइट कलर में ही ग्लो कर रहा है। अब इसके बाद ये अपना कलर चेंज करेगा। अब मैं आपको इसको configure करके बताऊंगा। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि इसको configure कैसे करते हैं, तो इसको mobile से कैसे कनेक्ट करते हैं और इसमें सेटिंग वगैरह कैसे करते हैं। तो क्योंकि ये स्विच कंपनी का है तो आपको स्विच कंपनी का ऐप्स डाउनलोड करना पड़ेगा। तो आप प्ले स्टोर में जाइए और इसका ऐप्स डाउनलोड कर लीजिए। मेरे में वैसे ऑलरेडी डाउनलोड मैं कर चुका हूँ। तो जब आप इसको इसमें लिखेंगे स्विच, तो ये वाली जो ऐप्स है, माई स्विच नाम की जो ऐप्स है, ये ये आप देख लीजिए, इसी ऐप्स को आपको डाउनलोड करना है। क्योंकि मैं ऑलरेडी ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ तो मेरे में यहाँ पर सीधा ओपन ऑप्शन आएगा। अब मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा माई प्ले स्टोर से। उसके बाद आप इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद अब आप इसको क्योंकि कनेक्ट करना है इसलिए अपने बल्ब को आप ऑन कर लीजिए।
इसके बाद आप इसमें जो प्लस साइन दिखेगा, जो माई स्विच ऐप्स है, इसमें प्लस साइन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब उसके बाद ये लोकेशन ऑन करने के लिए बोल रहा है, अगर आपको ऑन करना है तो ओके कर देंगे, लोकेशन ऑन हो जाएगा। इसके बाद आप इसमें से स्विच कंपनी के इतने सारे डिवाइसेस आते हैं बाज़ार में, लेकिन मैं फ़िलहाल जो है आपको configure फर्स्ट वाले डिवाइस से करके दिखा रहा हूँ, लाइट से, इसलिए आप इसमें से फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद ये एला अलाउ करेंगे। अब ये ऑटोमेटिक क्या करेगा, रेंज में जो भी आपका डिवाइस है उसको सर्च कर रहा है, अगर ये मिल जाएगा तो दिखा देगा। ये देखिए ये आ गया डिवाइस, क्योंकि ये ऑन है। अब इसको क्लिक करेंगे और उसके बाद इसको कनेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, अगर आपको वाईफाई राउटर से जोड़ना है कि सीधे mobile से, क्योंकि मैं mobile से जोड़ना चाहता हूँ इसलिए मैं इसमें क्या करूँगा, इसका नीचे वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपका इसको कनेक्ट करने के लिए ऑप्शन दे रहे हैं, कंटिन्यू कर देंगे, कंटिन्यू कर देंगे। ये देखिए अब ये ऑन हो गया, अब ये configure हो गया। अब आपको जिस टाइप का कलर चाहिए उसके ऊपर आप ले जाएंगे तो उस टाइप के कलर में वो दिखेगा। ये देखिए मैं येलो में ले जाता हूँ, येलो हो जाएगा। रे हल्का रेड है, ये है। इसी तरह से तो इसमें जो है आपको तीन ऑप्शंस भी मिलेगा नीचे में। ये, ये जो पहला सबसे टॉप में जो ऑप्शन दिख रहा है ये ऑन ऑफ करने का है। अगर आप ऑफ करना चाहते हैं तो इसको दबाएंगे, ऑन करना चाहते हैं तो इसको। उसके अतिरिक्त तीन ऑप्शन नीचे में दिखेगा। इसमें जो है ये इफ़ेक्ट है, इसमें तीन प्रकार के इफ़ेक्ट है। जैसे मैं कैंडल करूँगा तो ये जो बल्ब है कैंडल की तरह ब्लिंक करने लगेगा, हल्का लाइट को कम ज़्यादा करने लगेगा। अगर आपको बंद चालू करना है, स्टार इफेक्ट देना है तो आप स्टार में क्लिक करेंगे और ये रैंडम में अपने से ही इफेक्ट सेलेक्ट कर लेगा। दूसरा जो है लाइटिंग के लिए, इसमें आप लाइटिंग को हल्का से येलो या ब्लू ब्लूनेस लाना है, इस टाइप का आप ऑप्शन कर सकते हैं। और जो तीसरा है वो कलर के लिए है, तो इसमें आपको मैं बताया कि कलर वगैरह को चेंज कर सकते हैं। और ये जो है कलर के ब्राइटनेस को कम ज़्यादा करने के लिए, अगर आपको बल्ब को ज़्यादा ब्राइट करना है तो इसको ब्राइट को इधर कर देंगे और कम करना है तो आप इधर कर देंगे। तो इतने ऑप्शन आपको इसके एलईडी बल्ब के साथ मिलेगा, स्मार्ट एलईडी बल्ब के साथ। धन्यवाद। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।